सुगर चाहे तीन सो हो या फिर चार सो सुगर चाहे बीस साल पुराना हो या फिर तीस साल पुराना हो ये एक पत्ता रात को इस त्रहें से लगा लो और इस सुगर रोग को हमेशा के लिए जड़ से खतम करते हो नमस्कार दोस्तों दोस्तो आज की इस वडियों में हम आपको सुगर रोका एक ऐसे इलाज के बारे में आपको बताएंगी। दोस्तो यदि आप इस नुस्खे को अपनाते हैं और इसका हर रोज परियोग करते हैं तब आपकी ये बीमारी हमेशा हमेशा के लिए बिलकुल जड़ से खतम हो जाएगी। दोस्तो आज हर घर में इस सुगर नामक बीमारी का मरीज पाये जाता हैं और दोस्तो इस बीमारी के कॉम्पलिकेशन भी बहुत आदिक हैं। आप इसको हमेशा कंट्रोल में रखें। लेकिन दोस्तो आज की सुर्य में जो दिंचरिया और जो नुस्खा मैं आपको बताऊंगा उससे आपका सुगर बिलकुल सही हो जाएगा। दोस्तो चाहे आज आपका सुगर तीन सो हो चार सो हो कितने भी साल पुराना हो बीस साल तीस साल याने कुछ भी पुराना हो दोस्तो लेकिन इस नुस्खे को अपनाने के बाद आप जब भी अपना टेस्ट कराएंगे तब आपको अपना सुगर बिलकुल नॉर्मल मिलेग दोस्तों चाहे आप खाली पे टेस्ट कराएं, खाना खाने के बाद कराएं, रात को कराएं, सुबे दिन में कराएं, जिस टैम मरजी कराएं, आपको हमेशा आपना सुगर बेलकुल सही मिलेगा, लेकिन आपने इस दिंचरिया का हरोज पालन करना है और इस नुस्खे को अप अपनानी है, यहनि कि जब तक आप जियेंगे, तब तक आपने ये दिंचरिया अपनानी है, आप यह बाद सोच लो, यहनि कि अगर मैं बात करूँ एक महीने में एक से दो दिन अगर आप छूट जाएं, इस दिंचरिया को भंग कर दें, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आपक सबसे पहले क्या करना है रात को सोते समय एक चमच मेथी दाना और एक चमच कलोंजी लेकर रात को एक गिलास पानी में विगो कर रख देनी है और सुबे बासी मों सबसे पहले आपने इस पानी को पी लेना है और इन कलोंजी और मेती दाना के बीजों को भी चवा चवा कर खा लेना है सबसे पहला काम उसके बाद आपने तीन से चार गिलास पानी पीना है उसके बाद आपने आदे घंटे के बाद आप सैर करने के लिए जाएं आपने हर रोज सैर जरूर करने हैं वो दोनो टाइम का नियम है सुभी भी आपने सैर करने हैं और श्याम को भी सैर जरूर करने हैं और सैर करने के बाद आपको हलका हलका वयाम करना है आपको वया में मंडू का आसना आपने जरूर करना है इसको आपने सामिल ही सामिल करना है इसके इलावा अनलोम विलोम और कपाल भाती भी आपने करने है इसके साथ में मंडू का आसना आपने जरूर करना है और इसके साथ में दोस्तों, आपने एक एक्यूप्रेसर पॉइंट है, आपके हाथ में और पैर में, दोनों हाथों में और दोनों पैर में उसको भी दबाना है, वो कहाँ है, आपकी जो अंगूठे का ये उबरा हुआ भाग है, उसके नीचे जो ये लाइन लगी है, इसके आपको फिरी टाइम ले, आपने दिन में दो से तीन बार ये काम करना है, ये आपने दोनों हाथों में और आपके दोनों पैरों में भी ऐसे ही पॉइंट है, मैं आपको ये जैसे वीडियो में आप देख रहे हैं, वो आपने पॉइंट आपने दबाना, आप सलाइन पर दब और उस आटे की रोटी आपने दोनो टाइम खानी है। उस अनाज में बनाना कैसे हैं। उसमें आपने गेहूं लेना है, चना लेना है, बाजरा लेना है, मक्का लेना है, जों लेनी है, जवार लेनी है, और सोयावी लेनी है। यनि साथ अनाज लेकर आपने पिसवाने हैं। और इस आटे की रोटी आपने हर रोज खानी है सुबे दोपहर स्याम को जब भी आप खाना खाएं तब आपने इस आटे की रोटी का ही सेवन करना है और इसके साथ में आपने ये नुस्खा पनाना है जो अभी मैं आपको बता रहा हूँ अब इससे होगा क्या दोस्तो इससे होगा क्या आपका सुगर आ चाहे 200 हो या फिर 400 वो बिलकुल नोर्मल आ जाएगा और दोस्तो आपके पूरे सरीर की कमजोरी आपके सरीर में कहीं भी कमजोरी है वो बिलकुल जड़ से खतम हो जाएगी यनि आपके सरीर की हर कमजोरी का भ रोजनी बढ़ जाएगी आपकी आँखों से भी चस्मे को उतारने का काम करेगा आपकी आँखों के रोजनी को बढ़ाकर आपकी आँखों से चस्मे को उतार देगा दोस्तों इस नुस्खे को करने से जो मेती दाना और कलुंजी आप सुबह खाएंगे उससे आपके सरीर की इम्म्यून पावर रोगों से लड़ने की सक्ती भी बहुत आधिक बढ़ जाएगी। और दोस्तो यह है तो आप जानते ही हैं कि जब आपके इसरी में रोगों से लड़ने की सक्ती आधिक होगी, तब आपको बहुत त्रहें की विमारिया नहीं लगेंगी। अब जानते हैं उस एक पत्ते के बारे में, उस एक पत्ते के कमाल के बारे में। दोस्तो यह है आग का पत्ता, दोस्तो आग को मधार, आकड़ा और आग के नाम से भी जाना जाता है। और ये दोस्तो हर जिगहें आपको कहीं भी खर पतवार में खड़ा हुआ मिल जाता है साड़क के किनारे कहीं भी यानि फिरी का इलाज है दोस्तो आपने क्या करना है इस एक पत्ते को तोड़ना है और रात को जब आप सोएं उससे पहले आपने अपने पैर पर इसको उल्टा करके बांद देना है जैसे कि यह हमने बांद गया उल्टा करके आपने बांद देना है और उसके बाद किसी डोर की साहित इसको बांद कर उपर से अपने सोक्स डाल देनी है और रात को दोनों पाउं पर ऐसे बांद कर सो जाना है और सुबे आपने इसको निकाल देना है हर रोज आपने रात को सोते समय इसी काम करना है और दोस्तों आप देखेंगे कि आपका सुगरोग बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा और दोस्तों आपने करना क्या है रात को सोते समय आपने इस पत्ते को बांद कर सोना है और सुबह इसको निकाल देना है बस आपका ये काम है और आपका सुगर रोग बिलकुल सही हो जाएगा लेकिन आपने continue इस काम को नहीं करना है जैसे आपने 2-3 दिन इसको बांदा फिर 2-3 दिन आराम किया फिर 2-3 दिन बांदा इस तरीके से आप इसको continue रखें और आप देखेंगे दोस्तों कि आपका सुगर रोग बिलकुल सही हो जाएगा आपको दोबारा से इस सुगर की विमारी के लिए दवायों का सेवन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी इतना चमतकारी है ये नुस्कार तो दोस्तों देर किस बात की है आप भी आज ही अपने घर पर इस नुस्के को बनाएं और इस नुस्के का प्रियोग करें और अपने सुगर रोक से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पाएं तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छे लगे तो प्लिस लाइक और शेयर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सबी आने वाली वडियो की नोटिकेशन आते रहे धन्यवादो